Hello friends, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सुमित चौधरी और हम पढ़ रहे थे मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ India यानी आधुनिक भारत का इतिहास। आधुनिक भारत के इतिहास में अभी तक हम पढ़ चुके हैं भारत में यूरोपियंस की एंट्री। तो अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप पहले से वीडियो से चलते आइए कि आपको पता चले, एक प्रॉपर टाइमलाइन के हिसाब से आप चलेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो अभी तक हमने देखा है कि किस तरीके से यूरोपियन ताकतें भारत में व्यापार के लिए आई थी। उसके बाद उन्हीं के बीच में एक राइवलरी क्रिएट हो गई, वो एक दूसरे को साइड करना चाहते थे और ख़ुद के व्यापार को आगे बढ़ाना चाहते थे। उसके बाद समय बदलता गया और वो जो कंपनियां आई थी भारत में व्यापार के लिए, उन्होंने यहाँ पे Political इन्फ्लुएंस करना शुरू कर दिया। यहाँ पे राजा कौन बनेगा, अपना पपेट रूलर वो बिठाना चाहते थे, स्पेशली दक्षिण भारत में। तो उसके बाद उनके बीच में कुछ वॉर भी हुए, जिनमें से कर्नाटिक वॉर जो सीरीज़ हुई थी वो हमने देखा। तीन कर्नाटिक वॉर हुए जिसमें अंग्रेज़ों और फ्रांस के बीच में राइवलरी चली और अंतिम रूप से वहाँ पे ब्रिटेन अपनी सुप्रीमेसी इस्टेब्लिश करने में सक्षम रहा। ठीक है, तो इसके बाद अब ब्रिटेन क्या है, भारत को कॉन्क्वेस्ट करता है। सभी जानते हैं कि भारत ब्रिटेन का कॉलोनी रहा हुआ है और ब्रिटेन का गुलाम रहा हुआ है। तो हमें ये जानना है इस लेसन में कि जब ब्रिटेन ने भारत को कॉन्क्वेस्ट किया, भारत को जीता, तो उस समय भारत की स्थिति कैसी थी, भारत की Political, Social, economic condition किस तरीके की थी और ब्रिटेन को किस तरीके से एडवांटेज मिला कि भारत कमज़ोर हो चुका था 18वीं शताब्दी में और उसका उन्होंने फ़ायदा उठाया और भारत को अपना गुलाम बना लिया। आपको बैटल ऑफ प्लासी याद होगा, सत्रह सौ सत्तावन आने वाले लेसन में हम पढ़ेंगे बैटल ऑफ बक्सर सत्रह सौ चौंसठ। तो इनसे पहले भारत की स्थिति कैसी थी वो हमें जानना है। ठीक है, अब चलिए मॉडर्न हिस्ट्री में हमने ये सब चीज़ें तो देखनी है, हालांकि जो कुछ लेसन्स जो हैं इस वीडियो से रिलेटेड ही वो हम पढ़ चुके हैं मेडाइवल हिस्ट्री में, जैसे कि लेटर मुगल पीरियड। उसके अलावा जो हमने पढ़ा था मराठाओं के साथ जो रिलेशन है दूसरे जो अंपायर्स उनके साथ, साथ ही साथ एंग्लो मराठा वॉर भी हम पढ़ चुके हैं मराठों में। ठीक है, तो कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पे फिर से रिवाइज कराऊंगा और कुछ ही कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा कि कौन सा वीडियो आपको देखना चाहिए ताकि आपको कंप्लीट पता चले। ठीक है, 18वीं शताब्दी में भारत का नक्शा कुछ इस तरीके का था और ये सत्रह सौ चौंसठ की बात दिखा रहा है। सत्रह सौ चौंसठ में बैटल ऑफ बक्सर हुआ था और उस समय भारत में कौन-कौन से राजा रजवाड़े कहाँ पे किस तरीके से एक्टिव थे वो देखिए। वो मुगल बादशाह जिसका रूल पूरे भारत में हुआ करता था, अब वो इतना सा होके रह गया है, ये ग्रीन कलर का। ठीक है, और जो पावर है, मेन पावर जो थी सत्रह सौ चौंसठ के आसपास, वो थी मराठों की, और मराठों की पावर भी सत्रह सौ चौंसठ में कम हो चुकी थी सत्रह सौ इकसठ में, क्योंकि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था और तीसरे पानीपत की लड़ाई के बाद कंप्लीटली जो मराठा ताकत है वो अपने डिक्लाइन के ऊपर थी, ढलान की तरफ थी, ठीक है। उसके बाद एंग्लो मराठा वॉर भी हुए थे, वो हमने देख चुके हैं। तो ये मुगल थे, फिर नवाब ऑफ अवध था, नवाब ऑफ बंगाल था, हैदराबाद का निज़ाम था, टीपू सुल्तान मैसूर की सल्तनत में था, ठीक है। और ये मराठे जो हैं, ये ये गायकवाड़ हैं, पेशवा हैं, भोसले हैं, ये सब मराठा अंपायर के हिस्से हैं, ठीक है। ये मराठों के अलाइज हुआ करते थे। और बात करें राजपूत स्टेट और मराठा वेसल्स की, यानी कि ये राजपूत स्टेट जो थे ये मराठों के वैसाल स्टेट थे, इनके जो राजा थे वो सब इन्हीं के अंडर रहा करते थे, इनकी अधीनता इन्होंने एक तरीके से सुर वो कर रखी थी, स्वीकार कर रखी थी। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है दुर्रानी एम्पायर, जिसका ये लगता था, और यही दुर्रानी था जिसका 1761 में भारत के साथ अटैक हुआ। आप आगे इसको पढ़ेंगे भी। तो इस मैप को अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि भारत की स्थिति किस तरीके थी, ये Political स्थिति को आपको दिखाता है, ठीक है, राजनीतिक किस तरीके से थी, कौन कहाँ पे एक्टिव था, ठीक। अब यहाँ से आपको देखेंगे कि मुगलों की स्थिति इतनी खराब कैसे हो गई। आपको ध्यान होगा कि 1707 में जब औरंगजेब की डेथ होती है, औरंगजेब लास्ट ग्रेट मुगल था। मुगलों को दो भागों में पढ़ा जाता है, आपको पता है, एक तो 1526 से लेके 1707 में, जिसको बोलते हैं ग्रेट मुगल्स, ठीक है, ग्रेट मुगल्स। दूसरे थे लेटर मुगल्स। लेटर मुगल्स 1707 से लेके और अठारह तक जो भी राजा रहे हैं, मुगल बादशाह रहे हैं, उनको हम लेटर मुगल्स में पढ़ते हैं। ये बात आपको क्लियर होगी। क्यों? क्योंकि ये जो मुगल थे ये पावरफुल थे। बाबर है, हुमायूं है, उसके बाद अकबर है, जहांगीर है, शाहजहां है और औरंगजेब है, ये सब ग्रेट मुगल्स थे और ये पावरफुल थे। उसके बाद जो रूलर आए वो बहुत ही वीक रूलर थे। और क्यों थे, हमने देखो, अगर आपको डिटेल में पढ़ना है लेटर मुगल्स को तो दो लेसन बना रखे हैं, आप आई बटन पे क्लिक करेंगे आपको पता चल जाएगा कौन-कौन से लेसन की मैं बात कर रहा हूँ, और आपको एक कंप्लीट ओवरव्यू मिलेगा उन राजाओं के बारे में, उन बादशाहों के बारे में कि वो कौन थे, किस तरीके से वो सत्ता में आए और किस तरीके से वो कमज़ोर थे, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ बातें हम यहाँ पे देख लेते हैं। औरंगजेब की डेथ के बाद से ही एक डिक्लाइन देखने को मिलेगा कि भारत में जो पहले एक बड़ा स्टेट हुआ करता था, मैं आपको मैप दिखाऊं औरंगजेब के समय, यहाँ पे आप देखिए, जब बाबर भारत में आया 1526 में पानीपत की लड़ाई जीत के, और यहाँ पे ये जो हल्का येलो कलर का मैप है इसमें उसने रूल किया। चार साल बाद वो मर गया, फिर हुमायूं का शासन आया, फिर शेरशाह का आया, फिर वापस हुमायूं का आया, फिर अकबर का आया, और ऐसे करते करते औरंगजेब का शासन आते आते ये जो ये जो डार्क येलो कलर का मैप दिख रहा है आपको, ये वाला जो मैप है ये था वो मैप, वो जो जगह थी जहाँ पे मुगलों का रूल हुआ करता था। तो आप देखिए पूरा भारत, आप थोड़ा सा प्रायद्वीपीय भारत छोड़ दें तो उसके अलावा सारा भारत इनके अंडर आया करता था। इवन बर्मा, इवन बांग्लादेश, पाकिस्तान का हिस्सा, अफगानिस्तान का हिस्सा, तो बहुत बड़ा अंपायर था मुगलों का। औरंगजेब के समय सबसे बड़ा था, ठीक है, उतना ही बड़ा अंपायर था ऑलमोस्ट जितना कि अशोक सम्राट के टाइम पे हुआ करता था। तो ये काफ़ी बड़ा अंपायर था। लेकिन फिर समय बदला, मुगलों का डिक्लाइन हुआ और डिक्लाइन होते हुए आप देखेंगे तो 1760 के बाद 60 तक आते आते मुगल इतने छोटे से अंपायर में सम्मिलित हो गए थे। क्यों? क्योंकि आसपास के राजाओं ने खुद को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही वीक रूलर थे, वीक रूलर थे, इनके ये बहुत इनएफिशिएंट थे और इनके पास कोई ऐसी पॉलिसी थी नहीं कि ये जो इतना बड़ा अंपायर है उसको होल्ड कर पाएँ, उस पावर को मेंटेन कर पाएँ जितना कि पहले वाले मुगल कर पाते थे। इसके पीछे के कुछ और भी लॉजिक हैं, कुछ कारण हैं कि ये लोग क्यों नहीं कर पाए। क्योंकि औरंगजेब जो था, माना कि ये बहुत ही खराब रूलर था, मतलब खराब इन द सेंस अच्छा रूलर नहीं था, लोग इसको पसंद नहीं करते थे, दूसरे धर्मों के प्रति इंटॉलरेंट था, असहिष्णु था और दूसरे राजाओं के प्रति भी इसकी अच्छी सोच नहीं थी। तो इसकी जो पॉलिसीज़ थी, इसकी मिसगाइडेड पॉलिसीज़ जो थी, जिसमें रिलीजियस पॉलिसी, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि सिखों ने इसके खिलाफ रिवोल्ट रखा, काफ़ी लंबे सालों समय तक मुगलों और सिखों के बीच में एक टसल रही। उसके बाद एक तरफ मराठा पावर राइज हो रही थी तो शिवाजी ने औरंगजेब की नाक में दम करके रखा। दूसरी तरफ आपको पता होगा कि जो है ये जो जगह थी भरतपुर रियासत, जो राजस्थान की भरतपुर रियासत, वहाँ के जाट रूलर थे, उन्होंने इनके खिलाफ एक अभियान चलाते रहे वो भी। तो बहुत सारे जो लोग थे औरंगजेब के खिलाफ हो चुके थे, रिवोल्ट कर रहे थे। लेकिन निस्संदेह ही औरंगजेब कितना ही बुरा रूलर क्यों ना हो, लोगों को भले पसंद ना हो, लेकिन वो एक बहुत ही अच्छा मिलिट्री लीडर था, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप ये चीज़ देखेंगे कि वॉर ऑफ सक्सेशन में जिस तरह से उसने अपने भाइयों को मार के खुद गद्दी पे बैठा, यहाँ भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप देखेंगे कि औरंगजेब के जीते जी कभी भी ये स्टेट टूटा नहीं, जो भी मुगलों के अधीन था वो रहा। औरंगजेब की डेथ के बाद इनका डिक्लाइन होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो इसकी जो पॉलिसीज़ थी, इसकी वजह से जो मुगलों का जो चरित्र था, मुगलों को जो स्टेट था, उसके प्रति लोगों की नफरत थी, ईर्ष्या थी और वो उसको पसंद नहीं करते थे और उसके बाद इसका डिक्लाइन होना शुरू हुआ। साथ ही साथ ये जो रूलर थे बाद वाले, उसमें लेटर मुगल्स की बात करें, हम आगे मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से लेटर मुगल हुए हैं। उसमें बहादुर शाह प्रथम जो था वो पहला रूलर था और बहादुर शाह जफर जो था वो अंतिम रूलर था अठारह सौ अट्ठावन में। तो इनकी समय चलता है और ये इतना पावरफुल नहीं होते हैं। और कुछ कारण ये भी होते हैं कि जो नोबल हैं, जो प्रिंस जो हैं, ये भी इनका साथ नहीं देते, बार बार रिवोल्ट होते हैं। हर जो प्रिंस है वो आपस में लड़ता रहता है कि जब भी कोई राजा मरता है, कोई एम्परर मरता है, बादशाह मरता है, तो जो उसके बाद के जो उनके जो बच्चे हैं उनके बीच में लड़ाई हो जाती है कि उसके बाद राजा कौन बनेगा, बादशाह कौन बनेगा।
और ये इसलिए होता था क्योंकि सक्सेशन जो था कि बाद में राजा कौन बनेगा इसका कोई क्लियर तरीका नहीं था। मुगलों ने कोई ऐसा ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ नहीं था कि सबसे बड़ा बेटा बनेगा, छोटा बनेगा, योग्य बनेगा। तो योग्यता के हिसाब से बनेगा तो योग्य तो सब अपने आप को समझते हैं और इसीलिए वॉर ऑफ सक्सेशन लड़े जाते थे और उसके बाद इनके बीच में लड़ाइयाँ होती थी और फिर ये स्टेट कमज़ोर हो जाता था। साथ ही साथ एक चीज़ और होती थी कि कुछ नोबल जो थे, कुछ पावरफुल रॉयल लोग जो थे वो आगे आए, जिनमें थे जुल्फ़िकार खान और सैयद ब्रदर्स। ठीक है, ये सैयद ब्रदर थे अब्दुल्ला खान और हुसैन अली, ये दोनों भाई जो थे इनको किंग मेकर बोला जाता था। ये नोबल थे कोर्ट के, तो इनका इन्फ्लुएंस था। जुल्फ़िकार खान चाहते थे कि उनका पपेट रूलर दिल्ली की सल्तनत पे बैठे, बादशाहत पे बैठे, मुगल गद्दी पे बैठे, और सैयद ब्रदर्स चाहते थे कि उनका आदमी बैठे। खुद क्यों नहीं बैठना चाहते थे? क्योंकि मुगल की जगह मुगल बैठेगा और उसको पीछे से ये चलाएँगे तो किंग मेकर तो ये रहेंगे, पावर तो इनके पास रहेगी, और अगर कल को रूलर को हटाना हुआ तो अपनी मर्जी से हटा सकते हैं। तो यही इनका तरीका रहा। शुरुआत में जुल्फ़िकार खान ने कुछ रूलर्स को अपनी मर्जी से बिठाया और उसके बाद सैयद ब्रदर्स ने बिठाया। फिर ये सैयद ब्रदर्स को और जुल्फ़िकार खान को हालाँकि मरवा दिया वहीं रूलर्स ने, रूलर्स ने बीच बीच में जब कुछ भी ऐसी घटनाएँ हुई। ये आप देखेंगे लेटर मुगल पीरियड में, जब मैंने वीडियोस बना रखे हैं दोनों, तो वहाँ पे आपको पता चलेगा। ये नोबल एरा माना जाता है कि जब नोबल्स की चलती थी मुगल दरबार में और वहाँ पे राजा जो है वो इतना पावरफुल नहीं होता था। आप, मैंने ये आपको मैप बता दिया है। अब आप देखिए लेटर मुगल पीरियड में क्या-क्या हालत हुई। 1565 ये वो समय है जब मुगल अंपायर इतना बड़ा हुआ करता था। जब ये मान लीजिए कि शुरुआती समय था, यहाँ पे अकबर राजा बनता ही है, अकबर बादशाह बनता है। इससे पहले इसके दादा आए थे बा, बाबर, और बाबर के बाद हुमायूं तो ज़्यादा अच्छे से अपने अंपायर को आगे इस्टेब्लिश कर ही नहीं पाया, बीच में उसको शेरशाह ने भगा भी दिया। लेकिन अकबर ने अपने स्टेट को इतना बड़ा बना दिया। देखो, अकबर ने बहुत सारी लड़ाइयाँ जीती, बहुत बड़ा वॉर जो है, बहुत सारी स्टेट जीते, कश्मीर है, बंगाल है, गुजरात है, और अहमदनगर तक नीचे तक उसने एरिया को जीता, ठीक है, सिंध को भी जीता। लेकिन उसके बाद आगे चला और आगे आने बाद जब शाहजहाँ की डेथ होती है, शाहजहाँ की डेथ तो नहीं होती है, उसको हटाया जाता है तख्त से सोलह सौ अट्ठावन में। तो 1650 के आसपास का ये मैप है जब शाहजहाँ बादशाह था, और शाहजहाँ के समय इसने भी अपने एम्पायर को थोड़ा और आगे बढ़ाया। और फिर समय आता है किसका, 1707, ये वो समय है जब डेथ होती है औरंगजेब की। तो औरंगजेब अपने मरते समय तक इतना बड़ा अंपायर मुगलों को, लेटर मुगल के राजाओं को देके गया, और जिन्होंने इसको तोड़ मरोड़ के इतना सा छोड़ दिया सत्रह सौ बहत्तर आते आते, इनके पास कुछ नहीं बचा, ठीक है। तो नाम का ये अंपायर था और बाकी ये छोटा सा स्टेट बचा था, ठीक। लेटर मुगल पीरियड के जो मुगल्स हैं उनका अगर नाम देखें तो सबसे पहले बहादुर शाह फर्स्ट जो है, ये औरंगजेब का बेटा था, मुअज्जम नाम था इसका। इसने भी वॉर ऑफ सक्सेशन लड़ी थी, अपने भाइयों को मारा था। लगभग तिरसठ साल का था जब ये राजा बना, बादशाह बना, मुगल तख्ती पे बैठा।
उसके बाद जालंधर शाह आया, बहादुर शाह का बेटा, और इसके बाद आई चीज़ें जो जुल्फ़िकार खान और ये जो लोग हैं सैयद ब्रदर्स, इन्होंने अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा दिया मुगल दरबार में, और फिर फर्रुख सियार को बैठाया गद्दी पे। ये जालंधर शाह का नेफ्यू था और फर्रुख सियार ने हत्या करी थी जालंधर शाह की, और किसकी हेल्प से? सैयद ब्रदर्स की हेल्प से। उसके बाद सैयद ब्रदर्स ने फर्रुख सियार को मरवा दिया। फर्रुख सियार के बाद कुछ और पपेट रूलर्स को बिठाया, जैसे रफ़ुद्दीन उल्लाह, रफ़ीउद्दार, ये भी पपेट थे सैयद ब्रदर्स के। अब ये चीज़ दिखती जा रही थी जनता को भी कि ये किंग मेकर तो बन गए हैं, लेकिन ये बादशाह को बाद में मार देते हैं। जब भी उनको ज़रूरत उनकी ख़त्म हो जाती है तो ये उसको मार देते हैं। तो इनकी छवि ख़राब हो गई। और उसके बाद एक लड़का था जिसका नाम था, यंग लड़का था उस समय, मोहम्मद शाह रंगीला। मोहम्मद शाह ही नाम था, रंगीला तो इसको निकनेम दिया गया क्योंकि ये रंगीला मिजाज का था, इस तरीके का ये शौकीन आदमी था, ठीक है। तो अय्यास राजा था बेसिकली। तो मोहम्मद शाह, ये जो ग्रैंड सन था बहादुर शाह का, इसको जनता का सपोर्ट था और साथ ही साथ निज़ाम उल मुल्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है, निज़ाम उल मुल्क, इसने सपोर्ट किया। सबसे पहले तो इन सैयद ब्रदर्स की हत्या करी और उसके बाद मोहम्मद शाह रंगीला को दिल्ली का तख्त मिल गया और ये लंबे समय तक इसने शासन किया। हालाँकि ये भी बहुत ही वीक रोलर था, इसकी कोई ज़्यादा चलती नहीं थी, बस अय्यासी करता था, न किसी को परेशान करता था, ना इसको कोई परेशान करता था, इसीलिए लंबे समय तक टिका और ना ही इसका कोई ज़्यादा महत्व है, ठीक है। इसके समय पे कुछ चीज़ें हुई थी, वो आगे हम चल के डिस्कस करेंगे। यहाँ तक आते आते मराठा पावर बहुत ही पावरफुल हो चुकी थी और मराठे भी ये डिसाइड करने लग गए थे कि आगे चल के मुगल तख्ती पे कौन बैठेगा, ठीक है। फिर अहमद शाह बहादुर आया, ये मोहम्मद शाह का बेटा है। फिर आलमगीर सेकंड आया, शाहजहाँ तृतीय आया, शाह आलम सेकंड आया। ये जो समय है फिर से एक ऐसा समय आया जहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं केओस था, यहाँ पे एनार्की थी, क्योंकि इन राजाओं को बिठाने में जो रोहिल्याज और मराठों का जो हस्तक्षेप चल रहा था, तो ये जल्दी जल्दी सत्ता यहाँ पे बदल रही थी। और उसी के बाद यहाँ पे एक बैटल होता है उन्नीस सौ सत्रह सौ इकसठ में, जिसको बोलते हैं third battle of Panipat, third battle of Panipat. और उसके बाद मराठा पावर बहुत ही अपने डिक्लाइन पे आ जाती है, ठीक है। उसके बाद अकबर शाह आया और अंतिम मुगल बादशाह जो है बहादुर शाह सेकंड जिसको बोलते हैं, या बहादुर शाह जफर, जिसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लीडरशिप की भूमिका निभाई थी। तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, जो सिपाही म्यूटिनी थी, उसमें भारतीय जो सेनाएं थी उनकी हार हुई थी और अंग्रेज जीत गए थे। इसीलिए बहादुर शाह को बाद में ज़बरदस्ती रिटायर करके रंगून भेज दिया गया। रंगून कहाँ पे है? रंगून है आज के समय बर्मा में, यानी कि म्यांमार में। तो यहाँ पे जाके ये उसके बाद यहाँ जो दिल्ली का तख्त है वो कम्प्लीटली खाली हो गया और यहाँ से मुगल बादशाहत जो है वो ख़त्म हो गई, ठीक है। ये चीज़ें थी, थी लेटर मुगल्स में। अब इनके बारे में डिटेल में जानना है तो आप जान लीजिए, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा मैं इनको अगर इंडिविजुअल बताने लग जाऊँ तो।
फिर है इनके डिक्लाइन के कारण, वो मैंने आपको कुछ कुछ बता दिए हैं। औरंगज़ेब की policies, incapability of later Mughals, ये नोबल जो हैं इनकी ये रॉयल रहे नहीं, ये अपने अपने हितों के लिए अपने बादशाह को बदलना चाहते थे। मिलिट्री वीकनेस भी आ गई समय के साथ साथ, जो मिलिट्री के जो लीडर्स थे उनके भी अपने हित आने लग गए और वो अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित करने लग गए। इकोनॉमिक बैंक्रप्सी आई, उसके बाद वॉर ऑफ सक्सेशन जो थे, जो रॉयल प्रिंसेस थे उनके बीच में लड़ाइयाँ होती थी कि तख्त पे कौन बैठेगा, और उसके बाद ग्रुप राइवलरी जो होती थी कोर्ट में, जैसे जुल्फ़िकार खान और सैयद ब्रदर्स के बीच में, वो अलग चीज़ थी। और साथ ही साथ मराठों के अटैक जो होते थे नॉर्थ से, ठीक है, बाजीराव के समय से जो बड़े बड़े अटैक हो रहे थे मुगलों पर, वो भी बहुत ही इनके लिए खतरनाक था। साथ ही साथ जो फॉरेन इन्वेजन भी हो रहे थे वो भी एक एक्सटर्नल चैलेंज था। इंटरनल चैलेंज ही थे जो अभी हमने देखा है अंदर, वो इंटरनल चैलेंजेस थे। एक्सटर्नल चैलेंजेस में जो बाहर से बाहर से अटैक हुए उनकी बात है, और इन नोबल्स के साथ डील करना, रीजनल पावर्स के साथ डील करना इन लेटर मुगल्स के राजाओं के लिए ज़्यादा वो बस की बात थी नहीं। आप देखेंगे कि इस पूरे लेसन में अभी तक मुगलों के बारे में ही बात हो रही है। क्यों? क्योंकि वही एक पावरफुल रोग थे सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक और अठारहवीं शताब्दी के शुरुआत तक भी वही थे, लेकिन अठारहवीं शताब्दी का अंत मिड आते आते वो बहुत ही कमज़ोर हो चुके थे। तो भारत की स्थिति बताती है कि किस तरीके से Political केओस और अनार्की फैलना शुरू हो गई थी। अब बात आती है नादिर शाह की। नादिर शाह का भारत पे इन्वेजन मैंने कंप्लीटली पहले पढ़ाया हुआ है, लेकिन थोड़ा सा जान लीजिए नादिर शाह कौन था। नादिर शाह ईरान का एक सुल्तान था, ईरान आज का ईरान जो है, और वहाँ पे इसकी एक डायनेस्टी थी अश, अशरफीद, अफशरीद डायनेस्टी, सॉरी अफशरीद डायनेस्टी जो है इसका ये फाउंडर था, और ये 1736 से लेकर सत्रह तक इसने ईरान पे रूल किया था। जन्म इसका सत्रह सोलह सौ अट्ठासी में हुआ था, सत्रह सौ सैंतालीस में इसकी डेथ हो गई थी। एक किसान का लड़का था, लेकिन आगे चल के बहुत ही बड़ा ब्रूटल मिलिट्री कमांडर बना, जिसने बहुत बड़े एरिया को जीता, और उन्हीं में से एक था भारत पे इसका इन्वेजन। ठीक है, ये India की जो वेल्थ थी, इसको पता था कि भारत में पहले भी अटैक हो चुके हैं, जैसे मोहम्मद गजनवी के टाइम पे सत्रह अटैक हुए हैं। उसके अलावा इसके भी पहले एक तेरह सौ अठानवे में दिल्ली सल्तनत के टाइम पे तैमूर ने भारत पे अटैक किया। तो इसको पता था कि भारत एक सोने की चिड़िया है, बहुत उसके पास वेल्थ है, और वहाँ का जो रूलर है मोहम्मद शाह रंगीला, वो एक ही ऐसा रूलर है जिसको कोई मतलब नहीं है सत्ता से, पैसे से, उसको मैं आराम से हरा दूंगा। साथ ही साथ कुछ पर्सनल मोटिव्स भी थे, वो हमने डिस्कस किए, लेकिन ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। इसीलिए सत्रह सौ उनचालीस में उसने अटैक किया भारत पे। तो नादिर शाह का अटैक जो है सत्रह सौ उनचालीस का बहुत ही मशहूर है। इसमें एक लड़ाई हुई थी बैटल ऑफ करनाल।
बैटल ऑफ करनाल में मुगल आर्मी बहुत ही बड़ी आर्मी थी, लेकिन उसके बाद भी नादिर शाह ने मुगल आर्मी को आसानी से हरा दिया और मोहम्मद शाह रंगीला को इसके सामने सरेंडर करना पड़ा। पता है नादिर शाह को नेपोलियन ऑफ ईरान कहा जाता है, ईरान का नेपोलियन, यानी कि इतना अच्छा मिलिट्री लीडर था। किसी को जब नेपोलियन बोलते हैं तो इसका मतलब यही है कि वो बहुत अच्छा मिलिट्री लीडर रहा होगा, क्योंकि नेपोलियन बोनापार्ट जो कि मॉडर्न टाइम्स का सबसे अच्छा मिलिट्री लीडर माना जाता है, फ्रांस से था, तो उसी के नाम से कुछ लोगों को ये टाइटल दिया जाता है। जैसे भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है, जो गुप्त डायनेस्टी का समुद्रगुप्त था उसको। तो ये नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहते हैं। और ये जब ये इसका अंपायर था, ये मुगल अंपायर था, इसके साथ पास ही थी बाउंड्री, करनाल में हरियाणा में आके इसने अटैक किया और ये जीत गया। अब इसकी मशहूर बात ये है कि जब ये लड़के वापस गया तो सबसे पहले तो ये पिकॉक थ्रोन को उठा के ले गया, जिसमें कोहिनूर हीरा जड़ा हुआ था। पिकॉक थ्रोन या मयूर सिंहासन जिसको बोलते हैं, ये शाहजहां ने बनवाया था मुगल मुगल बादशाह के बैठने का जो थ्रोन था उसको, और उसको पिकॉक थ्रोन बोलते थे, और उसमें ही कोहिनूर हीरा लगा हुआ था। ये कोहिनूर हीरे को, पिकॉक थ्रोन को तो लेके गया ही गया, साथ ही साथ सत्तर करोड़ रुपए अपने साथ लेके गया था। ये जो ट्रेजरी थी, ये मुगल ट्रेजरी थी, इसको पूरी तरह से लूट के चला गया था। और इसकी बहुत बुरी तरह से कुछ कहानियाँ हैं जो आपको बताएँगे। कत्लेआम इसने जिस तरह से करवाया था दिल्ली में, हज़ारों लाखों लोगों को इसने मरवा दिया था, सड़कों पे कटवा दिया था। उसी तरीके का इन्वेजन आप मान सकते हैं जिस तरीके से तैमूर खां था, जिस तरीके से इन्वेजन पहले हुआ करता था मोहम्मद गजनवी का सोमनाथ मंदिर पे, उस तरीके के इन्वेजन थे इसके ये, ठीक है। ये कि एक इन्वेजन था इसका। और इसका सिग्निफिकेंस क्या है उस एरा में जिसको लिए हम पढ़ रहे हैं, तो नादिर शाह का जो इन्वेजन है वो उसने ये दिखा दिया कि ये जो मुग़ल अंपायर है ये कुछ काम का नहीं बचा, ये मुग़ल बादशाह है, ये नाम का मुग़ल बादशाह है, इसके पास कोई पावर नहीं है, इसको कोई भी आके हरा देता है। ये बात मराठों को भी पता चल गई। और ये जो फॉरेन ट्रेडिंग कंपनी थी जो भारत में उस समय थी, चाहे ब्रिटिशर्स हों, फ्रेंच हों या फिर पोर्टुगीज़ हों, डच हों, सबको पता चल गई थी, ठीक है। अब बात आती है आगे और इन्वेजन हुआ, अब्दाली का इन्वेजन या दुर्रानी का इन्वेजन इसको बोलते हैं। ये जो अहमद शाह दुर्रानी या अहमद शाह अब्दाली जो था, एक ही व्यक्ति है ये, ये मिलिट्री कमांडर हुआ करता था पहले नादिर शाह की मिलिट्री में। लेकिन नादिर शाह की जब डेथ हुई सत्रह में तो इसने एक नया अंपायर बनाया अफगानिस्तान में, ये दुर्रानी अंपायर, ये जो ब्लैक कलर में दिख रहा है आपको, ये अंपायर जो है इसकी फाउंडेशन इसने रखी। अब बात आती है सत्रह की, तो सत्रह तक तो मराठा पावर यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुकी थी। अब ये मैप ब्लू कलर का है, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि यहाँ मुगल बादशाह नहीं था, मुगल बादशाह था, लेकिन मराठों की ही सुपरमेसी चलती थी उसके ऊपर। तो आप ये देख सकते हैं कि मराठे और दुर्रानी जो हैं उनकी सीमाएँ टच होने लग गई, इसका मतलब वो दोनों की पावर जो है, पावर स्ट्रगल जो है वो शुरू हो गया। दिल्ली के तख्त में अब्दाली भी हस्तक्षेप करना चाहता था और वो भारत में आठ बार रेड मार चुका था, आठ बार अटैक कर चुका था 1748 से लेकर सत्रह सौ सड़सठ के बीच में। और उन्हीं रेड में से एक फेमस रेड इसकी थी और फेमस अटैक जो था वो था 14 जनवरी 1761 को लड़ा गया तीसरा पानीपत का युद्ध। तीसरे पानीपत के युद्ध में मराठों और दुर्रानी के बीच में जो युद्ध हुआ उसमें मराठा शक्ति की हार हुई और मराठे इसके बाद अपने डिक्लाइन पे आ गए। मराठे के जो उसके बाद वो कभी उभर नहीं पाए उस तरीके से। हालाँकि माधवराव सेकंड के समय थोड़ा सा सिचुएशन वापस संभली थी, लेकिन उसके बाद तीन एंग्लो मराठा वॉर हुए और उसके बाद मराठा पावर जो है वो कम्प्लीटली धूमिल हो गई, डिक्लाइन में चली गई। इस बैटल का इम्पैक्ट बहुत ही डीप है और बहुत ही अच्छे से समझना है। हालाँकि इसको मैंने कम्प्लीटली पढ़ाया है, आप इसको भी जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में मेडाइवल हिस्ट्री की, और आप यहाँ पे भी जाके देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे आई बटन पे इसको डाल देंगे। मराठा जो है इनको बहुत ज़्यादा लॉस हुआ जान और माल का, पैसे में, हर तरीके से। साथ ही साथ जो इनकी Political इन्फ्लुएंस था, इनकी जो पावर थी, उसमें भी बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुआ। और इनका जो सपना था पूरे देश में भगवा झंडा फैलाने का और पूरे देश पे जो हिंदू साम्राज्य को स्थापित करना था इनका, और वो मराठा शक्ति का अब क्या हो गया, अब वो चला गया, ओब्लिवियन में चला गया। अब वो सपना सपना नहीं हो सकता था पूरा। उसके बाद जो जिनको फ़ायदा हुआ इस बैटल का सबसे ज़्यादा वो थे ईस्ट इंडिया कंपनी, जाट और सिख। ये लोग जो थे, जिन जाट और सिख और इन लोगों पे पता था मराठे सबसे पावरफुल हैं, तो ये इतने आगे बढ़ नहीं सकते थे, इनसे डील करने की कंडीशन में थे नहीं, क्योंकि ये बहुत पावरफुल थे। लेकिन बाद में जब मराठे कमज़ोर हो गए और यहाँ से जाना ही था दुर्रानी को, तो दुर्रानी यहाँ पे ज़्यादा समय रहा नहीं, चला गया। और उसके बाद इन लोगों ने अपनी मन की मर्जी चलाना शुरू कर दिया, स्पेशली ईस्ट इंडिया कंपनी ने। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसके बाद तीन युद्ध लड़े जिनको एंग्लो मराठा वॉर कहते हैं, और उसके बाद पेशवाशिप जो है वो चली गई। जो पेशवा सबसे पावरफुल पद हुआ करता था मराठा शक्ति में, वो भी खत्म हो गया तीसरे पान अठारह सौ अठारह में, जब तीसरा मराठा एंग्लो मराठा वॉर लड़ा गया। ठीक है, उसके बाद ये जो बैटल है इसने बहुत बड़ा पावर वैक्यूम क्रिएट कर दिया कि ये जो मराठे हैं, जितनी बड़ी पावर थी इनके पास, अब यही नहीं रहे तो ये इतना बड़ा एरिया है, इसको कंट्रोल करने के लिए लोगों के बीच में होड़ मचेगी, और उस होड़ में जो है वो ब्रिटिश एम्पायर जो है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल रहा। उन्होंने इन सभी को साइड कर दिया, जाट सिख चाहे बाकी कोई भी हो, और ये इन्होंने अपनी सुपरमेसी को इस्टेब्लिश किया जैसे कि बाकी जगह ये कर रहे थे। ठीक है, यूरोप की तो आपको पता ही है, ब्रिटेन की तो, कि इन्होंने सब जगह ही दूसरे लोगों को साइड कर दिया। अब बात करते हैं रीजनल स्टेट जो हैं उनको हम पढ़ेंगे भी आगे चल के, लेकिन कौन-कौन से स्टेट्स हैं जिनकी हिस्ट्री हमें उनके बारे में हमें पढ़ना है, वो हैं सब तीन तरह की कैटेगरी में आते हैं। एक सक्सेसर स्टेट है, एक इंडिपेंडेंट स्टेट है और एक न्यू स्टेट्स हैं। तो न्यू स्टेट्स में तो जाट, सिख, जाट और अफगान थे, ठीक है। सक्सेसर स्टेट में वो थे जिन्होंने, कुछ लोगों ने मोहम्मद शाह रंगीला के समय ही अपने आप को आज़ाद कर दिया था। उसमें से एक था निज़ामुल मुल्क, 1724 में इसने हैदराबाद रियासत की शुरुआत की। बंगाल की रियासत की शुरुआत की थी 1717 में मुर्शिद कुली खान ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। अवध जो है वो भी अर्ली टाइम पे ही जो लेटर मुगल पीरियड है उसमें आज़ाद हो गया था। 1722 में सादत खान बुरहानी उल मुल्क ने इसको, इस रियासत की शुरुआत की थी, ठीक है। तो ये हैदराबाद का निज़ाम, बंगाल का नवाब और अवध का नवाब जो हैं, इनके बारे में ये सक्सेसर स्टेट्स थे, ठीक है, जो मुगलों से ही अलग हुए थे। फिर कुछ इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे जैसे मैसूर है, हैदर अली और बाद में टीपू सुल्तान के अंडर रहा, ठीक है, जिसके साथ आगे चल के हमें एंग्लो मैसूर वॉर भी पढ़ने हैं। फिर केरला की बात करें, उसके बाद राजपूत स्टेट जो हैं ये इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे, ठीक है। तो ये जो है इन सभी को हमें अलग से पढ़ना है और ये जो है ये अलग लेसन्स रहेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी और जो ब्रिटिशर्स हैं उनका एक फ्लो में चलता रहेगा, लेकिन ये लेसन्स आपके बीच-बीच में आते रहेंगे, ठीक है। अब बात आती है रीजनल स्टेट्स जो थे इनकी नेचर कैसी थी, इनके पास कितनी पावर थी, इनके पास किस तरीके से ये पॉलिसीज़ मेंटेन करते थे, किस तरह से दूसरे लोगों के साथ ये डील करते थे। तो इंडिपेंडेंट स्टेट जो थे ये इनके पास पावर थी, लेकिन इन्होंने मुगल अंपायर के साथ टाइज रखे, इन्होंने मुगलों के साथ रिलेशन ख़राब नहीं किए। ऐसा नहीं कि मुगल बादशाह है वो अब हमारे लिए कोई मैटर नहीं करता। मुगल बादशाह की सुप्रीमेसी और उसकी अथॉरिटी को इन्होंने एक्नॉलेज किया और साथ ही साथ उसकी अम्ब्रेला के, उसके छत्र छाया में ये रहे। इन्होंने ऐसा नहीं कि मुगल बादशाह को एकदम दरकिनार कर दिया, चाहे वो मराठे ही क्यों ना हो। मराठों ने भी मुगल बादशाह को तवज्जो ज़रूर दी, उनको उसकी सुपरमेसी, उसकी अथॉरिटी को इसने रिकॉग्नाइज़ किया, क्योंकि वो एक बड़ा जगह था, एक बड़ी बड़ा थ्रोन था, बड़ा तख्त था जिस पे से सब जो बात होती थी तो वहाँ पे अलग-अलग राजा जो आके मिल सकते थे, बात कर सकते थे, तो टाइज वहाँ पे होते थे, ठीक है। तो ये नेचर थी उनकी। साथ ही साथ जो Political इमरजेंस है इन स्टेट्स का, कैरेक्टर जो है इनका, वो आपको देखने को मिलेगा कि ये ज़मींदार, मर्चेंट्स और जो नौकर नोबल्स हैं और जो सरदार हैं उन इलाकों के, उनमें ये बांट के रखते थे ताकत को अलग-अलग तरीके से। ज़मींदार को राइट दे रखे हैं, मर्चेंट्स को दे रखे हैं, ठीक है। तो ये लोग इनके लिए काम करते थे। ऐसा नहीं है कि शुरुआत में ही एक नया सिस्टम लॉन्च कर दिया, जैसे अकबर के समय पे कोई सिस्टम लॉन्च कर दिया, क्योंकि छोटे स्टेट थे, छोटे-छोटे स्टेट हैं, तो इनको डील करने के लिए अब कोई रिक्रूटमेंट प्रोसेस तो होता नहीं था, तो ये सिस्टम चलता रहता था, ये जो ज़मींदार, मर्चेंट और नोबल, लोकल नोबल्स का, ठीक है। साथ ही साथ ये है कि regional state has certain limitations, इनकी कुछ लिमिटेशंस भी होती थी। ये एक ऐसा सिस्टम, एक फाइनेंशियल सिस्टम या फिर कुछ ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम देखें, मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन का सिस्टम देखें, तो कुछ बहुत ही अच्छा मतलब बहुत वेल ऑर्गेनाइज सिस्टम इनके पास नहीं था, क्योंकि छोटे छोटे स्टेट थे और उनमें भी पावर जो है कभी इधर से किसका एरिया जीत लिया, कभी किसका, इनके बीच में लड़ाइयाँ चलती रहती थी। तो बहुत अच्छा इन्होंने ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइज वे में इनको सिस्टम को नहीं मेंटेन कर पाए, ठीक है। और एक मैसूर जो था ये थोड़ा अच्छा था टेक्निकली वे में भी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी, यहाँ जहाज़ भी अच्छे बनाए जाते थे, है ना। तो ये जो स्टेट था ये थोड़ा एक्सेप्शन था बाकियों से, और इसका जो सिस्टम था एडमिनिस्ट्रेशन का वो भी काफ़ी सुपीरियर था बाकियों से, ठीक है। हालांकि ये भी, इनको भी हार का सामना करना ही पड़ा फिर एंग्लो मराठा वॉर में, वो एक अलग बात है, वो हम देखेंगे कभी। अब सोशल economic condition की बात आती है अठारहवीं शताब्दी में, तो देखो जो स्टेट जिसके अंदर भी Political स्टेबिलिटी नहीं है उसकी Social economic condition अच्छी नहीं हो सकती, economic condition बिल्कुल अच्छी नहीं हो सकती, ये आपको पता है, ठीक है। तो अठारहवीं शताब्दी में भारत ने कोई ज़्यादा प्रोग्रेस करी, करी नहीं, ना तो इकोनॉमिकली करी, ना सोशली करी, ना कल्चरली करी, और ये बहुत ही नॉर्मल तरीके से चला, ठीक है। ये कोई एडिक्वेट पेस से अपनी प्रोग्रेस नहीं कर पाया, सफ-, सफल नहीं रहा भारत। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बार बार इन्वेजन होते रहे, गरीब और अमीर के बीच में बहुत ज़्यादा क्या बात है फासला आता रहा। क्यों? क्योंकि जो नोबल्स हैं, जो, जो राय, जो पावरफुल लोग हैं, जो सत्ता में हैं, उन्हीं का पता नहीं था कि वो कल सत्ता में रहेंगे या नहीं। जो नोबल्स हैं वो अपने हित साबित करना चाहते थे, उनको कोई रोक टोक नहीं थी, तो इसीलिए जो पुवर्टी है वो बढ़ती गई, और जो एक्सट्रीम लग्जरी लाइफ जीने वाले लोग थे, जो अमीर थे, वो अमीर होते चले गए, ठीक है। और जो कॉमनर, कॉमन पॉपुलेशन थी वो पुवर्टी में रही, बैकवर्ड रही, उनका ऑप्रेस्ड किया गया, उनको, उनको शोषण किया गया हर लेवल पे, ठीक है, ये चीज़ रही। लेकिन बात करें कि वो गरीबी जो थी वो कितनी भी गरीबी क्यों ना हो, लेकिन जब अगले सौ साल तक जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत पर रूल किया, सौ साल तक ही किया ना ईस्ट इंडिया कंपनी ने, तो सत्रह सौ सत्तावन से लेके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक, उसके बाद तो ब्रिटिश क्राउन जो है वो आ गया था, महारानी विक्टोरिया ने रूल किया, और उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत ब्रिटेन की कॉलोनी से आज़ाद हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उससे तो सत्रह सौ सत्तावन में उसको हटा दिया गया था चार्टर के थ्रू, उसका रूल अब हटा दिया गया था। तो सौ सालों तक जब ब्रिटिशर्स ने रूल किया इस ईस्ट इंडिया कंपनी ने, उससे तो हालत इनकी अठारहवीं शताब्दी में भी ठीक थी। तो इसका मतलब आप देखिए कि ब्रिटिशर्स ने इनको कितना ज़्यादा ऑप्रेस्ड किया है, कितना ज़्यादा इनको वो किया है, शोषित किया है, तो वो चीज़ है। अब आने वाले समय में हम ये देखेंगे कि ब्रिटिशर्स को किस तरीके से एडवांटेज हुआ, और battle of Plassey, battle of Buxar, और उसके बाद देखेंगे कि ब्रिटिश रूल जो है भारत में किस तरीके से स्टेब्लिश हुआ। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। किसी तरह कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, साथ ही Telegram का लिंक आपको दे रखा है, वहाँ भी आप डिस्कशन कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आने वाले वीडियोज़ के लिए। Thank you so much, have a good day.